हेलो प्रैंज वेल्कम टू मैं चैनल अर्शत पतेल निफ्टे टेक्निकल्स तो शेर मार्केट जो अभी गिर जो का है तो आज का यह टॉपिक है कि अभी एक कितना गिरेगा और कौन से लेबल तक गिरेगा वह जानेंगे अभी तो आप जहां सब जानते है कि 15 दिनों से मार्केट निफ्टी और सेंसेक्स बैंक निफ्टी सब गिर रहे हैं कंटिन्युस तो आप देखते हो भी सुक्रवर को यह 10.316 लाके लेबल पर बंद हुआ है तो जैसे कि आप पता होगा कि 15 दिन से कंटिन्युस से गिर रहे है अपी तो आप यह 10.300 का जो लेबल है 10.500 तक जाने की उम्मीद थी अपना शुक्रवर को लेकिन वहाँ से कंटिन्युस सेलिंग आ गई रियापोरेट की जो खराब न्यूस थी उसका भी असर था एक जो अब याई के क्रेडिट पोलिसी थी शुक्रवर को तो अब आप देख सेते हो यहां से पांत दिन से हम गिने तो गयाहगाय। अब देख सकते हो चार था रिक से टो बिल्कुल नीचे आ रहा है और गयाहँ दास अधर के लेवल से अभी आके तीन दस दार दिन्सों तक आ गाया है अभी तो मेरा जो टार्गेट है वह अभी दास अधर का लेवल है वो भी अभी तोड़ तोड़ेगा भी स साइद आने वाले दस दिनों में तो कुछ चंसे नहीं अभी ऊपर टिकने की और नवजार पांसो तक पी जा सकता है निप्टी तो लास्ट देखे हम कहां से गिर रहा है अभी तो आप देख़े हो कि अवरल देख़े है तो में है इसांट के उपर हाय बनाए था तीस तारिक ओकस में जो थी तो वहां साहे था गया दर आन्वाशो तक था है अपर गया दर नौ सट्र। मार्केट गया था उसका आई बनाया था आप देश्चे देखो चार्ट में निफ्टी का जिरो दाकी प्लेटफोर्म में तो गया दर नो सो तक गया था वहां से कंटीनियूस अभी गिर रहा है अब देश्चे तो यह टाइम फ्रेम में 1170 तक और यह नीचे भी वहां से एक त प्लूक्स जिसने लिये थे डिलिवरी में उनका भी बहुत लॉस हुआ है तो नहिक्ता को बिल्कूम नीचे एक ही तरफ का चाट है उनले तो पूट के लिए 9000 का भी लेवल है वहां तक भी जाएगा तो अभी सपोर्ट मिलने के लिए कोई इंडिकेसन नहीं अभी चार्ट में तो देखेते हो जैसे कि कि 10,000 का लेवल जो है वह आने वाले समय में ब्रीज कर सकता है और उसके नीचे भी तोड़के जा सकता है निफ के दोस्तों मेरी वीडियो देखते रहे है और भी जनकारी मिलती रहेगी और निफ्टी आफशन के ट्रेडिंग देखते रहे है दोस्तों थेंक्स वर वाचिंग